लेबनान का हिजबुल्ला इसराइल के लिए एक बड़ा नासूर बन गया है जिसका घाउ लगातार बढ़ता ही जा रहा है क्योंकि इसराइली फॉच जितना लिबनान के भीतर घुस्ती जा रही है हजबुल्ला उतनी ही आकरमत्ता से आईडियफ के उपर हमले कर रहा है और अब तो नौबत ये आ गई है कि फ्रेंट लाइन पर आईडियफ के सैनिकों और बहानों पर कब और कहां से हजबुल्ला के रॉकेट, मिसाइल और ड्रोन आगरे ये खुद आईडियफ को भी नहीं पता और अब इसी कड़ी में हजबुल्ला ने आईडियफ के उपर एक बहुत बड़ा हमला किया हजबुल्ला ने इस हमले को कैबर सिरीज का नाम दिया है हजबुल्ला का कहना है कि उसने इस ऑपरेशन के तहट इसराइल के ऊपर 41 हमलों को अनजाम दिया हजबुल्ला के मताबिक उसने आईडियफ के रणनीतिक हत्यारों पर भी हमला किया है हजबुल्ला का ये भी कहना है कि उसने सबसे पहले योटफैट कंपनी पर सुभह करीब 7 बचकर 5 मिनट पर एक ड्रोन हमला किया हिजबुल्ला का दावा है कि उसका ये हमला एकदम सटीक रहा वही आपको ये भी बता दें कि हिजबुल्ला ने IDF की जेस कमपनी पर हमला किया वो दक्षडी पूर्व के आका में है ये कमपनी IDF के लिए हत्यार बनाने का काम करती है और इस कमपनी के बाद हिजबुल्ला ने दूसरा हमला स्टैला मारिश नवल देश पर किया हिजबुल्ला का कहना है कि उसने सेंडर्डे पर सटीक हमला करने वाले रॉकेट दागे है और इसके बाद हिजबुल्ला के लडाकों की IDF के साथ सीधी भीड़त हो गई और इस हमले को लेकर हिजबुल्ला का कहना है कि जब दक्षडी लेमनन बॉर्डर के पास IDF घुसपैट कर रही थी तब हिजबुल्ला के लडाकों ने उनके उपर ताबर तोड गोलिया बरसा दी हिजबुल्ला के मताबिक जब ये हमला हुआ तो उससे पहले IDF का ये काफला सेने वाहनो और पैदल सेना के साथ उत्तर की तरफ बढ़ रहा था लेकिन IDF को रोकने के लिए हिजबुल्ला के लडाकों ने उसके उपर गोरिला स्टाइल में हमला कर दिया हिजबुल्ला के मताबिक IDF पर कैसे हमला करना है उसने इसकी योजणा पहले से ही बनानी थी हिजबुल्ला का दावा है कि जब IDF के इसका हमले पर हमला किया गया तो उसके लडाके हलके हत्यारों और RPG लॉंचर से लैस थे जिनोंने IDF के दो सेनवाहनों को आग के हवाले कर दिया हिजबुल्ला के मताबिक उसके इस हमले में इस्राइली सेना के कई सैनिक मारे गए और खायल हुए थी और इस हमले के बाद 28 अक्टूबर 2024 को शाम होते होते इस्राइली फॉस ने खियम कस्बे की तरफ दुबारा घुसपैट करने की कोशश की तो उसके उपर फिर से हमला किया गया आपको बता दे कि लेबनान का खियम कस्बा फार के लाओ और उत्तरी में तुला के उत्तरपूर में स्थित है लेकिन बड़ी बात यह है कि हिजबुल्ला ने यहाँ पर IDF के उपर रॉकेटों के कई जन्थे फायर किये इसके इलावा हिजबुल्ला की एंटी आर्मार यूनिट्स ने IDF के मेरकावा टैंक को भी उड़ा दिया हिजबुल्ला का दावा है कि उसने खियम के दक्षिण में अल हमामेस इलाके में मेरकावा टैंक पर हमला किया जिसमें IDF का मेरकावा टैंक पूरी तरह से तबहा हो गया हिजबुल्ला का दावा है कि इसराइल के लेबनान पर जबीनी हमला करने के बाद से उसने अभी तक IDF के 49 मेरकबा टैंकों को नश्ट कर दिया झाल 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 झाल